सांसर सरुच पांडे का बड़ा बयान कॉंग्रेस पर निशाना साथते हुए कहा इनके नेता एक पत से इस्तिफात देते हैं मुख्यमंतरी की दौड की लडाई है इनके अंदर गुडबाजी है सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है प्रदेश अध्यक्षा और मुख्यमंतरी की लडाई होती है इनकी लडाई ही इनको ले टूबेगी 36 गड़ की सरकार में जो असंतोश है वो असंतोश इस बात को बताने के लिए परियाप्त है और जो आज हमारे देश के गृह मंतरी जी ने जिस विशय को कहा है वो कोई अतिश्योक्ति पुर्ण नहीं है सरकार ने कभी कोशिश नहीं करी और हम लोगतंतर पर विश्वास करने वाली पार्टी है लेकिन कॉंग्रेस के अंदर सब कुछ ठीक नहीं है इनके नेता एक पत से इस्तिफा देते हैं मुख्यमंत्री की दौड की लड़ाई है इनकी गुडबाजी है प्रदेश अद्ध्यक्ष और मुख्यमंत्री की लड़ाई होती है दोनों एक दूसरे के साथ में बैठक के अंदर बाता बाती करते है तो कॉंग्रस पार्टी के अंदर कुछ ठीक नहीं चल रहा है ये बात सब को दिखाई दे रही है लोग महसूस कर रहे है इसलिए आने वाला समय भाजपा का है और इनकी लड़ाईया इन्हें ले डूबेंगी ये सरकार लंबा नहीं चलेगी और सरकार जिस दिन चाहेगी उस दिन ये सरकार पलड़ चाहेगी